हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आपका फिर से स्वागत करता हूं मेरे इस YouTube channel CA Vikas Sharma पर, जिसमें मैं आपके लिए लेके आया हूं एक ऐसा अपडेट जो वैसे तो 1 नवंबर 2021 को ही रिलीज किया जा चुका है सीबीडीटी द्वारा, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करूंगा इसके डिटेल एनालिसिस की। एक एक पॉइंट का डिटेल एनालिसिस करेंगे जिसके थ्रू आप ये समझ पाएंगे कि अल्टीमेटली इस अपडेट का आपके ऊपर क्या इंपैक्ट आने वाला है, आप अपनी income tax return भरते समय किन बातों का ध्यान रखेंगे और क्या है यहां पर चेंज जो कि किया गया है सीबीडीटी द्वारा। जी हां दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं 26AS के चेंज की, जो कि अब हो गया है AIS। ऐसा नहीं है कि ये चेंज अभी किया गया है, इस चेंज के लिए गवर्नमेंट ने लास्ट ईयर ही आपको अपडेट कर दिया था कि आपका 26AS अब बन जाएगा AIS, that is the annual information statement. तो अब फाइनली सीबीडीटी ने ये फंक्शनैलिटी लॉन्च कर दी है अपने पोर्टल पर। अब आपका 26AS और AIS दोनों आपके income tax पोर्टल पर दिखाई देंगे, लेकिन AIS में है बहुत सारी कुछ नई बातें। आइए कौन-कौन सी बातें हैं जो नई चीजें यहां पर अपडेट हुई हैं उसी को हम समझेंगे आज की इस वीडियो में। केवल हम रिलीज ही नहीं देखेंगे, हम साथ ही साथ उसका एनालिसिस भी समझेंगे कि अल्टीमेटली क्या-क्या चीजें यहां जोड़ी गई हैं और कैसे आप उसको एनालाइज कर सकते हैं। तो बने रहिएगा वीडियो पर, वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक पूरा देखिएगा ताकि आपको एक एक पॉइंट अच्छे से समझ आए जो इस नोटिफिकेशन में या अपडेट में बताया गया है। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, मैं आपको income tax पोर्टल पर भी लेके चलूंगा, जहां पर मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप अपना AIS चेक कर सकते हैं, AIS में कौन-कौन सी जानकारी है जो आपको वहां दी होंगी, अगर वो जानकारी सही है तो क्या करना है, गलत है तो क्या करना है, कैसे आप उसको आगे बढ़ा पाएंगे और फाइनली आपको income tax return भरते समय 26AS देखना है या AIS देखना है, इस बारे में भी मैं बात करूंगा। तो आज की वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है आप सभी लोगों के लिए, वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। साथ ही साथ एक चीज और मैं आपको बोलना चाहूंगा, अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं और आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरे द्वारा लाई गई लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं अक्सर आपके लिए इसी तरह की वीडियोस लेके आता रहता हूं। तो आइए दोस्तों, अब सीधा बात करते हैं उस प्रेस रिलीज की जो कि 1 नवंबर 2021 को सीबीडीटी की तरफ से रिलीज की गई थी। पहले हम पढ़ेंगे प्रेस रिलीज, उसके बाद हम चलेंगे सीधा पोर्टल पर। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं प्रेस रिलीज जो कि 1 नवंबर 2021 को आ गई है, जिसमें लिखा हुआ है roll out of the new annual information statement that is the AIS। तो फाइनली गवर्नमेंट ने न्यू AIS जो इनका फॉर्म था वो रिलीज कर दिया है और अब आपको ये annual information statement आपके पोर्टल पर दिखाई देगी। देखिएगा क्या लिखा हुआ है नोटिफिकेशन में।
Income tax department has rolled out the new annual information statement on the compliance portal, which provides a comprehensive view of the information to a taxpayer with a facility to capture online feedback. तो यहाँ पर आपको आपकी इंफॉर्मेशंस भी दिखाई देंगी, comprehensive इंफॉर्मेशंस आएंगी, साथ के साथ आप इन्हें कैप्चर भी कर पाएंगे, मतलब जो इंफॉर्मेशन आपकी कैप्चर हुई है उन्हें आप देख पाएंगे और यहाँ पर आप ऑनलाइन feedback भी दे पाएंगे। आगे देखिएगा, the new AIS can be accessed by the clicking on the link annual information statement under the service tab on the new income tax portal e-filing portal. तो आप इस नए वाले पोर्टल पर जब जाएंगे सर्विस वाले ऑप्शन में, वहां पर आपको AIS के नाम से एक ऑप्शन दिखाई देगा। The display of the form 26AS on Traces portal will also continue in parallel till the new AIS is validated and completely operational. तो यहां पर एक बहुत अच्छी बात आप सभी लोगों के लिए है कि आपका 26AS अभी पूरी तरह से हटाया नहीं गया है, जब तक कि इनका नया AIS system operational नहीं हो जाता है पूरी तरह से, आपका 26AS भी पैरेलली वहां पर मिल चलता रहेगा। आप 26AS भी चेक कर पाएंगे और AIS भी आप देख पाएंगे। तो दोनों चीजें आपको अभी साथ के साथ देखने को मिलेंगी। इसके बाद कहता है ये circular, the new AIS include additional information relating to interest, dividend, securities transaction, mutual funds transaction, foreign remittance information etcetera. तो ये जो नया AIS बनाया गया है इसमें क्या अलग से इंफॉर्मेशन आपको मिलने वाली है, तो उसके बारे में बताया गया है। Interest, dividend, security transaction, mutual fund transaction, foreign remittance information जैसी कुछ जानकारियां आपको यहां पर देखने को मिलेंगी। इसके बाद कहता है ये, the reported information has been process to remove duplicate information. Tax payer will able to download AIS information in PDF, JSON and CSV format. तो अगर आप अपना एनालिसिस ज्यादा इजी करना चाहते हैं, क्विकली करना चाहते हैं, तो आप इस AIS की इंफॉर्मेशन को पीडीएफ में, एक्सेल शीट्स में, सीएसवी फॉर्मेट में, जेसन फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं, ताकि आपका एनालिसिस ज्यादा जल्दी और आसान हो जाए। इसके बाद इस पैराग्राफ में लिखा हुआ है, if the tax payer feels that information is incorrect, अगर आपको लगता है कि आपकी जानकारी जो वहां पर दिख रही है वो गलत है and related to other tax payer या डुप्लीकेट है, then facility has been provided to submit online feedback. तो वहां पर आप अपनी ऑनलाइन feedback दे सकते हैं, वहां आप बता सकते हैं that information is not related to me, that information is duplicate and that information is altogether different. तो वहां पर आप अपनी feedback भी सबमिट कर सकते हैं, so that department can verify and correct the informations given in the AIS. आगे देखिएगा, feedback can also be furnished by submitting the multiple information in a bulk and AIS utility has been provided for the taxpayer to view AIS and upload feedback in online manner.
अगेन ये बोलना चाहते हैं कि आप बल्क में भी अपनी feedback दे सकते हैं और आप सिंगल सिंगल ट्रांजैक्शंस पर भी अपनी feedback सबमिट कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, the reported value and the value after feedback will be shown separately in the AIS। तो जो भी आप feedback सबमिट करेंगे और जो वैल्यू उसकी होगी वो अलग से आपको सेपरेटली AIS में दिखा दी जाएगी। In case of a annual information is modified और denied, the information source may be contacted by the confirmation. So यहां पर क्या होगा, मान लीजिए आप कहते हैं कि मेरी information डुप्लीकेट है, मेरी information गलत है, it is not related to me, तो डिपार्टमेंट आपके उस सोर्स को वेरीफाई करेगा या उससे कांटेक्ट कर सकता है जिससे कि वो आपकी इस information को वेरीफाई करे और आपकी करेक्टनेस को चेक कर पाए। तो ये वाला पैराग्राफ बात करता है आपके मॉडिफिकेशंस के बारे में। आइएगा इसके बाद देखते हैं क्या लिखा है इस नोटिफिकेशन में। So a simplified tax payer information is TIS। तो यहां पर आपको देखिए दो चीजें देखने को मिलेंगी, एक होगा आपका AIS, एक होगा आपका TIS। अभी मैं आपको पोर्टल पर दिखाऊंगा दोनों ही चीजें अलग-अलग। तो आपको यहां पर TIS देखने को मिलेगा, has also been generated for each taxpayer which shows aggregated value of the taxpayer for ease of filing of return. तो अगर आप अपनी income tax return file करना चाहते हैं और वहां पर आप कुछ रेलेवेंट informations जानना चाहते हैं तो वो आपको मिल जाएंगी आपके TIS में, और ये आपको हेल्प करेगी, ईज करेगी in filing of TIS, in filing of income tax return. आगे देखिएगा, TIS shows the process value, means value generated after duplication of information based on a predefined rules and derived value. तो अभी मैं आपको बताऊंगा डिराइव्ड वैल्यू क्या होती है, कैसे आप उसको कैलकुलेट करेंगे, वो सारी बातें देखेंगे हम सीधा पोर्टल पर। इससे पहले हम इसको देख लेते हैं। If the taxpayer submit feedback on AIS, the derived information in TIS will be automatically updated in real time. तो मान लीजिए आप AIS में कोई information चेंज करते हैं, अपडेट करते हैं, तो वो update automatically real time basis पर आपके TIS में अपडेट हो जाएगा, जिसके बेसिस पर आप अपनी income tax return file कर पाएंगे। नेक्स्ट देखिएगा, the derived information in TIS will be used for pre-filing of return, that is the pre-filing will be enabled in a phased manner. तो ये जो TIS में information आपको दिखेगी ये आपकी income tax return में प्री वैलिडेट हो जाएगी और इसी information को आप यूज करेंगे अपनी income tax return बनाते समय। लेकिन अभी सरकार ये कह रही है कि ये जो प्री वैलिडेशन वाला फीचर होगा, फंक्शनैलिटी होगी, ये पूरी तरह से अनेबल नहीं है, अभी ये फेज वाइज मैनर में अनेबल की जाएगी। तो स्टार्टिंग में कुछ फेज इसका एनेबल होगा, फिर उसके बाद आप कुछ फेज इसका देख पाएंगे एंड फाइनली धीरे धीरे ये कंप्लीटली वहां पर लाइव हो जाएगा, जिसके बेसिस पर जो information आपके TIS में आ रही है वो सभी information आपकी ऑटोमेटिकली कैप्चर हो जाएंगी under your income tax return, जिसके बेसिस पर आप अपनी ITR फाइल कर पाएंगे। इसके बाद देखिएगा क्या लिखा हुआ है। So the tax payer should remember that annual information statement includes information presently available with the income tax department. There may be other transaction relating to taxpayer which are not presently displayed in the AIS. Taxpayer should check all related information and report complete and accurate information in the income tax return. Department बहुत सीधे-सीधे बात में ये कहना चाहता है कि अभी AIS में केवल वो जानकारियां कैप्चर हो पाई हैं जो income tax डिपार्टमेंट के पास अवेलेबल हैं। आप अपनी जानकारी पूरी तरह से चेक कर लें, रिकंसाइल कर लें और उसके बाद ही आप अपनी income tax return भरें सही जानकारी के साथ। आप ऐसा ना समझें कि केवल वो information जो AIS में कैप्चर हुई है वही information मुझे ITR में भरनी है, ऐसा नहीं है। अगर कोई information जो आपके पास पोजीशन में है बट AIS में अपडेट नहीं हुई है और वो आपकी income tax return को प्रभावित कर सकती है, इंपैक्ट कर सकती है, तो वो information आपको अपनी income tax return में इंक्लूड करनी होगी। आप केवल AIS की जानकारी को आधार लेते हुए अपनी income tax return फाइल ना करें। तो AIS को भी देखें, TIS को भी देखें, 26AS को भी देखें और अपने पास जो आपकी information है which are not covered in AIS, TIS and 26AS उसके भी इंक्लूड करते हुए आप अपनी income tax return फाइल करें। अगर आपको लगता है आपके AIS में ऐसी कोई जानकारी आ गई है जो कि आपकी आपसे रिलेटेड नहीं है, तो आप उस ट्रांजैक्शन को, उस information को इग्नोर कर सकते हैं और उस पर अपना feedback भी सबमिट कर सकते हैं ताकि उस information को अकॉर्डिंगली करेक्ट किया जा सके। तो यहां तक की बातें हैं जो इस नोटिफिकेशन में लिखी हुई हैं, प्रेस रिलीज में लिखी हुई हैं इस तरह से। आइए यहां पर तीन बातें और बताई गई हैं। इसके बाद देखते क्या लिखा है। So the taxpayer are requested to view the information shown in the annual information statement and provide feedback if the information needs modification. अगर आपको लगता है किसी information में मॉडिफिकेशन की जरूरत है तो आप यहां पर उस information को मॉडिफाई करवा सकते हैं feedback सबमिट करते हुए। The value shown in the taxpayer information summary, that is the TIS, may be considered while filing the ITR. तो जो वैल्यूज information आपको TIS में दिख रही हैं आप उसे कंसीडर कर सकते हैं अपनी ITR फाइल करने के लिए। In case the ITR has already been filed and some information has not been included in the ITR, the return may be revised to reflect the correct information. A very important point for most of the cases जहां पर आप सभी लोगों ने या बहुत सारे लोगों ने अपनी income tax return already file कर दी है और उन्होंने अपना TIS, AIS अभी तक चेक नहीं किया है, तो उनके लिए यहां पर एक बड़ा अपडेट है, वो अपनी income tax return को एक बार फिर से रिकंसाइल करें और ये देखें कि क्या कोई ऐसी जानकारी, क्या कोई ऐसी इंफॉर्मेशन, क्या कोई ऐसी डिटेल जो उन्होंने अपनी income tax return में नहीं दिखाई थी and which is relevant and which is required to show in the income tax return as per the TIS and AIS। तो प्लीज वो सभी लोग अपनी income tax revise, अ, रिटर्न को रिवाइज करें और उस इंफॉर्मेशन को जो पहले रह गई थी दिखाने से उसको प्रॉपरली वहां पर दिखा दें, ताकि आपको फ्यूचर में किसी भी प्रकार की समस्या का सामना ना करना पड़े। क्योंकि ऐसा हो सकता है ऐसी कोई अहम जानकारी जो आपकी TIS या AIS में थी जो कि आपसे रह गई थी income tax return फाइल करते समय, और बाद में यही रीजन आपके, आपको एक नोटिस का इनविटेशन दे दे, या आप इसी वजह से कहीं ऐसा ना हो कि आपके ऊपर फ्यूचर में डिपार्टमेंट की तरफ से कोई नोटिस आ जाए और आप समस्या में फंस जाएं। तो बे-, बेहतर है आप अपनी income tax return को प्रॉपरली रिवाइज कर लें, रिकंसाइल कर लें, और जरूरत है तो फिर उसको आप प्रॉपरली रिवाइज करके नई income tax return फाइल कर दें। लास्ट में देखिएगा लिखा हुआ है एक और बात, In case there is a variation between the TDS and TCS information on the detail of tax paid as displayed in Form 26AS on traces and the TDS TCS information on the information relating to AIS. तो अगर आपके 26AS में TDS और TCS की बातें जो आप पढ़ते हैं, अगर TDS and TCS की जो इंफॉर्मेशन आपके 26AS में दी गई है वर्सेस जो आपके AIS में दी गई है, अगर इसमें कोई डिफरेंस आ रहा है तो सवाल ये उठता है आप क्या फाइनल मानेंगे? क्या आप 26AS को फाइनल मानेंगे या क्या आप AIS को फाइनल मानेंगे? तो यहां पर भी इस प्रेस रिलीज ने इस बात का जवाब दिया है कि अगर आपके TDS as per 26AS and as per AIS में डिफरेंसेस हैं तो ऐसे में taxpayer may rely on the information displayed on a traces portal for the purpose of filing of ITR and other tax compliances purpose. तो ऐसे में सरकार ने क्लियर बता दिया है कि अभी आप 26AS को फाइनल मानेंगे, ये आपका final amount of TDS and TCS होगा जिसे आप अपनी income tax return में क्लेम कर सकते हैं। तो AIS में अगर सेम जानकारी है तो बहुत अच्छी बात है, बट AIS में अगर सेम जानकारी नहीं दी है तो आप ऐसे में 26AS वाली जानकारी को इंपॉर्टेंट और फाइनल मानते हुए अपनी income tax return फाइल करेंगे। And this is for the purpose of only TDS and TCS. तो TDS and TCS के लिए 26AS फाइनल होगा अभी के लिए, आगे चल के AIS और TIS इंप्रूव हो जाएगा तो आप उसी को फिर फाइनली अपना बेस लेंगे for the purpose of filing of ITR.
लास्ट पैराग्राफ में बहुत ज्यादा कोई इंपॉर्टेंट जानकारी नहीं है। यहाँ पर ये बताना चाहते हैं कि टैक्स पेयर रेफर कर सकते हैं AIS डॉक्यूमेंट। उन्होंने कुछ हैंडबुक रिलीज करी है, प्रेजेंटेशन रिलीज करी है, यूजर गाइड एंड एफएक्यूज रिलीज करे हैं। आप चाहें तो उन्हें पढ़ सकते हैं, चाहें तो उन्हें देख सकते हैं। तो दोस्तों ये थी वो प्रेस रिलीज जो कि सीबीडीटी द्वारा 1 नवंबर 2021 को रिलीज करी गई थी in respect of year 26AS, TIS and AIS। यहां पर सिंपली मैं बता देना चाहता हूं 26AS अब धीरे धीरे ग्रेजुअली आप देखेंगे कि आपका फेज आउट हो जाएगा। 26AS will no more relevant. Now the relevant information for you will be the TIS and the AIS। आइए अब सीधा पोर्टल पर चलते हैं, देखते हैं कैसे आप AIS एक्सेस कर सकते हैं, TIS एक्सेस कर सकते हैं, कैसे आप इसको चेक करेंगे, क्या-क्या जानकारी आपको यहां देखने को मिलेंगी, कैसे उन जानकारी को आप यूज करेंगे, और अगर आपको वहां पर कुछ सही करना है, गलत करना है, अपनी फीडबैक सबमिट करनी है तो कैसे आप वहां पर अपनी फीडबैक सबमिट करेंगे। तो आइए सीधा चलते हैं अब पोर्टल पर। तो जैसे ही आप वेबसाइट पर income tax की वेबसाइट ओपन करेंगे, यहां पर आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। यहां पर जस्ट आप लॉगिन करिएगा। लॉगिन करने के लिए आपको जरूरत होगी आपके आईडी एंड पासवर्ड की। तो आप अपना आईडी एंड पासवर्ड पहले से रेडी रखें और यहां पर अपना PAN number as a ID और अपना पासवर्ड, जो भी आपने पासवर्ड क्रिएट किया है उसे यहां पर डाल पाएंगे। जैसे ही आप अंदर इसमें लॉगिन हो जाएंगे तो आपको जाना होगा सर्विसेज वाले ऑप्शन पर। देखिए मैं आपको फिर से बता दूं, e filing income tax return portal, यहां पर आप अपना 26AS देखते आए थे अभी तक, ये आपका एज इट इज अभी भी अवेलेबल है, इसमें कोई चेंज नहीं है। लेकिन अगर आप देखना चाहते हैं अपना AIS TIS तो उसके लिए आपको जाना होगा सर्विसेज वाले ऑप्शन पर। सर्विसेज वाले ऑप्शन में जैसे ही आप जाएंगे तो यहां पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, that is annual information statement. इस पर आप जाएंगे तो ये आपको एक दूसरे पेज पर ले जाएगा जहां पर आपके सामने इंफॉर्मेशन आएगी AIS इंस्ट्रक्शन। आप चाहें तो इसे पढ़ सकते हैं, अगर आपके पास टाइम है तो इसको पढ़ लीजिएगा, otherwise that is not relevant. इसके बाद आपको जाना होगा इस वाले ऑप्शन पर जो कि है आपका AIS। तो AIS पर जाने के बाद आपको जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको दो ऑप्शंस दिखाई देंगे, एक होगा TIS tax payer information summary, एक होगा annual information statement. तो जैसा कि मैंने आपको बताया TIS में आपकी बहुत सारी इंफॉर्मेशंस आपको दे दी जाएंगी और AIS में भी आपकी कुछ इंफॉर्मेशंस होंगी। TIS में जो इंफॉर्मेशन होगी वो आपकी अपडेट हो जाएगी जैसे ही आप AIS की कोई इंफॉर्मेशन मॉडिफाई करते हैं या उसमें अपना कोई फीडबैक सबमिट करते हैं। तो देखिए TIS को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर आपकी जनरल इंफॉर्मेशन मिल जाएगी जिसमें आपका नाम, एड्रेस आ जाएगा, देन उसके बाद आपको सारी की सारी डिटेल्स मिल जाएंगी, जिसमें मेनली आपकी सबसे पहले अगर कोई सैलरी इनकम है तो सैलरी इनकम रिपोर्ट हो जाएगी। अगर आपको कोई रेंटल इनकम आई है जैसे इनके केस में आ रखी है तो वो आपको देखने को मिलेगी। डिविडेंड की इनकम है, interest from saving bank account है, इंटरेस्ट फ्रॉम डिपॉजिट्स है, interest from income tax refunds है, sale of security and units of mutual funds है, outward foreign remittance, purchase of foreign currency, जैसे कि मैंने आपको प्रेस रिलीज से बताया था, ये सारी जानकारी आपकी यहां पर कैप्चर हो जाएंगी। इसके बाद आपको यहां पर देखने को मिलेगा purchase of security and units of mutual funds, तो वो भी आपको यहां पर देखने को मिलेंगी। अगर आप इनकी फर्दर डिटेल जानना चाहते हैं कि ये अमाउंट कैसे कैसे बना है, कहां से बना है, तो आप फर्दर इस पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप रेंट रिसीव पर क्लिक करते हैं तो आपको ये पता चल जाएगा कि आपको रेंट किस किस कंपनी ने किस किस ने पे किया, कितना अमाउंट पे किया, प्रोसेस कितना है, डिराइव कितना है। So what is the difference between reported, process and derive? Reported का मतलब है सामने वाली पार्टी ने आपका कितना अमाउंट रिपोर्ट किया है, प्रोसेस का मतलब है कि ये प्रोसेस हो गया है, एंड डिराइव का मतलब फाइनली ये अमाउंट है जो आपके AIS में कैप्चर होगा। अगर आप चाहें तो यहाँ पर अपनी फीडबैक सबमिट कर सकते हैं, आप चाहें तो इसकी फर्दर डिटेल चेक कर सकते हैं कि अमाउंट कैसे कैसे बना है, और इसकी डिटेल को चेक करने के लिए आपको सिंपली इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आप इसके अंदर इंफॉर्मेशंस में आ जाएंगे। तो देखिए, मान लीजिए अगर मैं TDS 192 पर क्लिक करता हूं और यहां पर मैं देखता हूं कि ये ये अमाउंट है जो हर महीने दिया गया है, इतना इतना अमाउंट है जो TDS का काटा गया है, और मैं इसके आगे जाके फीडबैक देना चाहता हूं तो मुझे सिंपली फीडबैक पर जाना है, ऑप्शनल ऑप्शन पर जाना है और यहां पर मुझे फीडबैक सेलेक्ट करनी है कि ये इंफॉर्मेशन मेरी ठीक है या ये इनकम मेरी टैक्सेबल नहीं है, ये इंफॉर्मेशन ठीक है लेकिन पूरी तरह से ठीक नहीं है, या ये मेरे पैन से रिलेटेड नहीं करती है, हो, है या किसी और की इंफॉर्मेशन है, या मैं इस इंफॉर्मेशन को डिनाई करता हूं। तो इस तरह की जानकारी आप यहां पर फीडबैक के थ्रू दे सकते हैं, सो दैट आपकी इंफॉर्मेशन करेक्टली कैप्चर हो जाए और आपकी income tax return भी अकॉर्डिंगली प्रिपेयर हो जाए। तो मैं वापस आ जाता हूं, वापस से यहां पर सैलरी ऑप्शन था, रेंटल ऑप्शन था, डिविडेंड था। आप डिविडेंड को भी चेक कर सकते हैं कि डिविडेंड कैसे बना है, किस किस कंपनी ने आपको डिविडेंड दिया, कितना कितना दिया। आप चाहें तो यहां पर भी इसको फीडबैक सबमिट करके डिनाई, एक्सेप्ट या मॉडिफाई करवा सकते हैं। लेकिन अगर सही में मॉडिफिकेशन की रिक्वायरमेंट है तभी मॉडिफिकेशन करवाइएगा, अननेसेसरी किसी भी इंफॉर्मेशन को जानबूझकर मॉडिफाई मत करिएगा ये कहते हुए कि अगर मैं डिनाई कर दूं तो मेरी इनकम से हट जाएगा, ऐसा नहीं है, क्योंकि income tax डिपार्टमेंट उस सोर्स से कांटेक्ट करेगा और फिर वेरीफाई करेगा whether this information is actually pertaining to you और नॉट।
तो इस तरह से आप अपनी इंफॉर्मेशन को यहाँ चेक कर सकते हैं। आप देख सकते हैं ये सभी जानकारी यहाँ पर कैप्चर हो गई हैं। आपने कितने के शेयर्स खरीदे, कितने के म्यूचुअल फंड्स खरीदे, कितने के बेचे, आपने फॉरेन रेमिटेंस कितना किया, सैलरी कितनी मिली, रेंट कितना मिला, सेविंग बैंक अकाउंट पर आपको इंटरेस्ट कितना मिला, एफडीज पर कितना इंटरेस्ट मिला, सब कुछ यहाँ पर कैप्चर हो गया है। तो ये है आपका TIS. आप चाहें तो इस TIS को डाउनलोड भी कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर पीडीएफ का एक ऑप्शन मिल जाएगा। आप सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये आपकी फाइल डाउनलोड हो जाएगी, जिसे आप अपने डाउनलोड सेक्शन में चेक कर पाएंगे। तो डाउनलोड होने के बाद जैसे ही आप इस पीडीएफ को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपसे पासवर्ड पूछा जाएगा। पासवर्ड आपका रहेगा आपका complete PAN number in capital letter along with your date of birth in D D M M Y Y Y Y format में। तो आपको अपना पूरा पैन नंबर डालना है, साथ में अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, complete date date month month Y Y Y Y format में। उसके बाद आप अपने इस पीडीएफ को भी एक्सेस कर पाएंगे। काफी लेंदी इंफॉर्मेशंस आपको देखने को मिलेंगी उसमें, बट वो डिटेल्ड इंफॉर्मेशन है, आप उसे कंप्लीटली रिव्यू कर सकते हैं। आइए दोस्तों, इसके बाद चलते हैं AIS पर। तो AIS में भी अगेन पार्ट ए आपको जनरल इंफॉर्मेशन देगा आपके नेम एंड एड्रेस के बारे में। इसके बाद आपको पार्ट बी में यहाँ पर काफी जा-, अ, सारी जानकारी देखने को मिलेंगी। TDS एंड टीसीएस से रिलेटेड जानकारी, अगर आपका TDS टीसीएस कटा है, कहाँ कहाँ कटा है, कितना कितना कटा है, वो सब आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसके बाद आपको SFT देखने को मिल सकता है, स्पेसिफाइड फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, आपने कितने के शेयर्स खरीदे हैं, परचेज करे हैं, बैंक में इंटरेस्ट कितना मिला है आपको, आपने फॉरेन रेमिटेंस कितना किया है, प्रॉपर्टी का परचेज सेल का कितना किया है, वो सारी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। Part B two information relating to specified financial transactions, तो वो इंफॉर्मेशन भी आप यहाँ पर रिव्यू कर सकते हैं। इन केस you think कि इंफॉर्मेशन गलत है तो आप अगेन यहाँ पर अपनी फीडबैक भी सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद आपको एक और जानकारी देखने को मिलेगी, that is the payment of taxes. तो अगर आपने कोई टैक्सेस पे करे हैं, लाइक आपने कोई एडवांस टैक्स पे किया है, सेल्फ असेसमेंट टैक्स पे किया है, कोई और टैक्सेस आपने पे करे हैं, तो वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। एंड इसके बाद डिमांड एंड रिफंड, तो अगर income tax डिपार्टमेंट की तरफ से आपके ऊपर कोई डिमांड रेज करी गई है किसी असेसमेंट ईयर की, या कोई income tax रिफंड आपको दिया गया है ड्यूरिंग दैट फाइनेंशियल ईयर, तो वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो देख सकते हैं आप डिमांड वाले ऑप्शन में यहाँ पर बिल्कुल खाली है, इसका मतलब कोई डिमांड नहीं है। एंड रिफंड वाले सेक्शन में आप देख सकते हैं असेसमेंट ईयर 2021 का इनको एक रिफंड दिया गया था 1,49,000 का, तो वो रिफंड वाले सेक्शन में यहाँ पर दिखाई दे रहा है।
इसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी कुछ अदर इंफॉर्मेशंस जो कि रूल 114 आई के अकॉर्डिंग बनती हैं, जैसे सैलरी की इंफॉर्मेशन और interest on income tax refunds, तो वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। आप इन्हें चेक कर सकते हैं, रिकंसाइल कर सकते हैं। अगर ये इंफॉर्मेशन ठीक है तो ओके, अदरवाइज आप इन्हें फीडबैक देके करेक्ट भी करवा सकते हैं। तो दोस्तों ये थी वो इंफॉर्मेशन जो कि TIS and AIS से रिलेटेड थी। यहाँ पर एक और ऑप्शन है एक्टिविटी हिस्ट्री। तो मान लीजिए अगर आपने कोई TIS या AIS download करने की कोशिश करी लेकिन फाइल हैवी होने की वजह से वो तुरंत डाउनलोड नहीं हुई, तो यहाँ पर ये थोड़ा सा टाइम लेता है डाउनलोड होने में, और डाउनलोड जब वो हो, हो जाती है, अवेलेबल हो जाती है रेडी टू व्यू, तो आपको एक्टिविटी हिस्ट्री में जाके यहाँ पर इस तरह का ऑप्शन दिख जाएगा कि आपका AIS download होने के लिए रेडी है, आप यहाँ से इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो दोस्तों AIS की एक्टिविटी हिस्ट्री की ये थी पूरी कहानी जो आई होप आपको समझ आ गई होगी। सो फ्रेंड्स ये थी वो इंफॉर्मेशन अबाउट TIS, AIS जो कि 26AS को अपडेट करके एक नई फंक्शनैलिटी आप सभी के पोर्टल में डाल दी गई है, तो आप इस इंफॉर्मेशन को चेक कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, ये पूरी जानकारी आपको समझ आ गई होगी। अगर स्टिल आपको इस वीडियो से रिलेटेड या income tax एंड जीएसटी से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है, कंसर्न है, तो आप मुझसे मेरे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मैं डेफिनेटली आपकी क्वेरी का रिप्लाई करूंगा और आपकी क्वेरी को रिजॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही काफी था। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरे द्वारा लाई गई लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं अक्सर आपके लिए इसी तरह की वीडियोस लेके आता रहता हूं। तो आज के लिए इतना ही है, मिलता हूं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।